पसी पुरानों में साफसाप लिखा है कि विद्वाओं के लिए खटा मिठा काना वर्जित है उसे मन अशान्थ होता है विचीत्र भावना याती है और एक विद्वा के लिए उसका मन शान्त रहना जरूरी है और उसमें स्राप भगवान का ख्यालाना चाहिए हमें देखो बाय के मरीज गुड़ने चटक गए और डोक्टर ने कहा दिया देशी गी खाना है इसलिए कभी-कभी तोचार पूरी खा लेते हैं पूरी के साथ हलवा होता है वो भी खा लेते हैं अब रुखी पूरी मीठे से मन भर जाता है तो थोड़ी आलू की सबजी ले लेती हूँ थोड़ी कद्दू की ले लेती हूँ और उसके साथ थोड़ी सी दही भी ले लेती हूँ थोड़ी सी चटनी ले लेती हूँ और सिरफ एक या दो कचोरी ले लेती हूँ, इन सब के साथ अचार तो लेना ही जरूरी पड़ता है, वो भी ले लेती हूँ, डाक्टर के कहने से, अपनी मर्जी सर्में कुछ ना लेती हूँ, डाक्टर ने का, स्रब उतना ही खाती हूँ, और कुछ नहीं खाती हूँ, वरना हम, हम तो हाथ भी नहीं लगाए किसी चीज को बस रात को थोड़ा सा बदाम केसर डाल की दूद बस वह लेती हूं नींद आ जाते हैं ना नींद कहां आती है डाक्टर ने कहा है इसलिए नहीं तो मैं तो कुछ भी ना खाऊं मैं कितनी सरीव हूं देखो हाँ